बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही healthy और टेस्टी से सूजी के appam और इसी के साथ एक बहुत ही मज़ेदार सी चटनी भी बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही आसान और बहुत ही healthy सी ये कॉम्बो रेसिपी है breakfast के लिए। इसको हम बहुत ही कम तेल के साथ बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही कम ऑयल के साथ झटपट से इसको बनाकर तैयार करेंगे। instant कॉम्बो रेसिपी है ये। आप इसको breakfast में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब भी वक्त कम हो और breakfast में कुछ भी बनाने के लिए समझ ना आए तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हो। बेहद आसान सी रेसिपी है और बहुत ही सॉफ्ट, एकदम नरम और मुलायम से रुई के जैसे ये सूजी के appam बनकर तैयार होते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आए तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहले हम चटनी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ग्राइंडिंग जार लिया हुआ है, उसमें डालेंगे एक चौथाई कप की जितनी मूंगफली जिसको कि मैंने रोस्ट कर लिया है। उसी के साथ मैं इसमें एक चौथाई कप ही भुने हुए चने डाल रही हूँ और तीन से चार इसमें लहसुन की कलियाँ डालेंगे। आधा इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने इस तरह से चॉप करके। पाँच से छः हरी मिर्चें ली है। हरी मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और थोड़ी सी इसमें इमली ऐड कर लीजिए, जिससे कि चटनी बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनकर तैयार होगी। इसकी जगह पर आप थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हो। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको बहुत ही फाइन और स्मूथ सा पीस लेंगे। इसकी चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब मैं इसमें नमक डालना भूल गई थी तो इस स्टेज पर मैं ऐड कर रही हूँ। तकरीबन एक चौथाई टीस्पून के जितना नमक मैंने इसमें डाला है। डाल करके इसको अच्छी तरह से पीस लीजिए और यहाँ पर मैंने इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हो। हमें चटनी को थोड़ा थिक ही रखना है, ज़्यादा पतला इसको मत कीजिएगा। अब तड़के के लिए एक पैन में मैंने एक टेबलस्पून भरकर ऑयल लिया है। ऑयल के गर्म होते ही इसमें थोड़ी सी चने की दाल और थोड़ी सी उड़द की दाल ऐड कर लीजिए। थोड़ा सा इसको फ्राई होने दीजिए। इसको डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा। थोड़ा सा इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लीजिए। उसके बाद इसमें एक चौथाई टीस्पून काली राई और एक चौथाई टीस्पून ही मैं इसमें ज़ीरा ऐड कर रही हूँ और थोड़े से यहाँ पर ताज़े कड़ी पत्ते ऐड कर लीजिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब कुछ सेकंड्स के लिए इन मसालों को ऑयल में फ्राई कर लीजिए। तो तकरीबन तीस से चालीस सेकंड के लिए इसको फ्राई कर लीजिए। उसके बाद हम ये गर्मा गर्म तड़का चटनी के ऊपर पोर कर देंगे। तो पहले आधा तड़का इसमें डालकर चटनी में अच्छी तरह से इसको मिला दीजिए, मिक्स कर दीजिए। उसके बाद हम सारा का सारा चटनी के ऊपर पोर कर देंगे और बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े की ये चटनी बनकर तैयार होती है। देखा ना आपने कितनी आसान है ये बनाने में, तो ट्राई इसको एक बार ज़रूर कीजिएगा। और अब चटनी को रख देते हैं एक साइड पर। और अब यहाँ पर appam बनाने के लिए मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें डालेंगे एक कप मीडियम वाली सूजी। यहाँ पर आप बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक कप की जितनी सूजी ली है और आधा कप हम इसमें डालेंगे दही। तो दही रूम टेम्परेचर पर लीजिएगा और उसी के साथ आधा कप इसमें पानी ऐड कर लेंगे।
और यहाँ पर मैं इसमें एक चौथाई टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। आधा टीस्पून शक्कर इसमें डाल दीजिए और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पीस कर इसका एक स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार कर लीजिए। देखिए यहाँ पर मैंने इस बैटर को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो कितनी स्मूथ है। इसी तरह से आपने भी बनाकर तैयार करना है। और यहाँ पर ये मुझे थोड़ा सा थिक दिखाई दे रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो बहुत ज़्यादा पानी डालकर इसको बहुत ज़्यादा पतला मत कीजिएगा। देखिए थोड़ा सा पानी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। अब हम इसमें फाइनल में एक teaspoon Eno fruit salt add करेंगे और डालते के साथ आप इसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। और इनो डालकर मिक्स करते के साथ आप देखोगे कि हमारा ये जो बैटर है वो बहुत ही लाइट और फ्लफ़ी हो गया है, बहुत ही एरी हो गया है। तो इनो डालने के बाद आपने इसको बहुत ज़्यादा देर नहीं रखना है, आपने इसके फ़ौरन से ही appam बनाकर तैयार करने हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन को गर्म कर लिया है मीडियम फ्लेम पर और मेजरिंग कप का जो आधा कप होता है उसी से मैं ये बैटर पैन में डाल रही हूँ, जिससे कि एक जैसे और एक ही साइज़ के हमारे appam बनकर तैयार होंगे। डालते के साथ आप देखोगे कि ये अपने आप ही सेट होने लगा है, इसमें बबल्स आने लगे हैं और बहुत अच्छे से इसमें जाली पड़ने लगी है। तो कुछ देर के लिए appam को लो टू मीडियम फ्लेम पर सिकने दीजिए जब तक कि इसके ऊपर की जो लेयर है वो अच्छी तरह से ड्राई नहीं हो जाती। और देखिए इसी के साथ हमारा बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही नरम और मुलायम सा appam बनकर तैयार है। तो इसको आपने लो टू मीडियम फ्लेम पर ही सेकना है। गैस की फ्लेम अगर हाई होगी तो ये नीचे से जल जाएगा और ऊपर से कच्चा ही रह जाएगा। अब देखिए मैं आपको दूसरा भी डालकर बता देती हूँ। तो डाल करके इसको कुछ देर के लिए इसी तरह से सेकने दीजिए जब तक कि इसके ऊपर अच्छी तरह से बबल्स नहीं आ जाते। और आप चाहो तो इसको कवर भी कर सकते हो जिससे कि इसके ऊपर की लेयर अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगी, ये अच्छी तरह से पक जाएगा। अब देखिए ये दूसरा वाला भी अच्छी तरह से तैयार हो गया है, तो इसको भी निकाल कर हम प्लेट में रख लेंगे। और इसी के साथ हमारे बहुत ही मज़ेदार और healthy से सूजी के appam बनकर तैयार है, जिसको कि हमने बहुत ही कम वक्त में instant बनाकर तैयार किया है। बहुत ही नरम, मुलायम और बहुत ही सॉफ्ट से ये बनकर तैयार हुए हैं। इसी के साथ हमने एक बहुत ही मज़ेदार सी और झटपट से चटनी भी बनाकर तैयार की है, जो कि बहुत ही बेस्ट कॉम्बो रहता है। तो सुबह के नाश्ते में आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो, बहुत ही कम वक्त में झटपट से ही बनकर तैयार हो जाएगा। तो ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।